तीन बातें क्या है जिन पर टिका होता है पति पत्नी का रिश्ता? समय समझ। पति पत्नी के रिश्तों में मधुरता और मिठास तभी आ सकती है जब वे एक दूसरे के लिए अच्छा समय दे पाएं। एक साथ समय बिताने से प्यार भी बढ़ता है और एक दूसरे को समझने का मौका भी मिलता है। आपके जीवन में चाहे कितनी ही व्यस्तता क्यों न हो, लेकिन जीवन साथी के लिए समय जरूर निकालें। अगर आप चाहते हैं आपकी शादीशुदा जिंदगी में किसी तरह का मतभेद उत्पन्न न हो तो एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताएं। विश्वास सम्मान। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि विश्वास और सम्मान दाम्पत्य जीवन की नींव होते हैं। पति पत्नी का रिश्ता हो या कोई भी रिश्ता हो, विश्वास के बल पर ही मजबूत होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका दाम्पत्य जीवन सुखी रहे तो एक दूसरे के विचारों का सम्मान कीजिए। जब कभी एक दूसरे की बात से सहमत न हो या कोई बात बुरी लग जाए तो एक दूसरे को नीचा दिखाने की बजाय साथ में बैठकर मामले को सुलझाएं, क्योंकि बात करने से एक दूसरे की धारणा और बातों को समझा जा सकता है। बातों से बड़े से बड़े समस्याओं के हल निकल जाते हैं। वैवाहिक जीवन में स्त्री हो या पुरुष, दोनों ही सम्मान के हकदार होते हैं। याद रखें, आचार्य चाणक्य कहते हैं, सम्मान देने पर ही सम्मान मिलता है। समर्पण प्यार। शादीशुदा जिंदगी में प्यार होना बहुत जरूरी होता है। आपसी प्रेम रिश्तों की कड़ी को जोड़ता है। चाणक्य कहते हैं कि पति और पत्नी एक दूसरे के प्रति जितना ज्यादा समर्पित होंगे, रिश्तों में कड़वाहट उतनी ही कम होगी। अपने जीवन साथी के साथ कभी प्यार का दिखावा न करें। आपसी प्रेम की बदौलत ही वैवाहिक जीवन की डोर बंधी रहती हैं। और समर्पण से तात्पर्य है अपने जीवन साथी के प्रति ईमानदारी। आपका एक झूठ अच्छे से अच्छे रिश्ते में भी दरार ला सकता है।